नमस्कार दोस्तों, Karan Tube में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज सीखते हैं IPC section 23, IPC की धारा 23। IPC की धारा 23 कहती है दोस्तों wrongful लॉस, यानी कि गलत तरीके से नुकसान। अगर तरीके से कोई नुकसान होता है तो वो नहीं माना जाएगा, जैसे बरसात में, आंधी में, प्राकृतिक में। लेकिन गलत तरीके से अगर आपका नुकसान हुआ है तो उसको IPC की धारा 23 में गुनाहगार माना जाएगा। एग्जाम्पल से सही समझोगे। <clears throat> जैसे आपने किसी को दस हज़ार रुपये उधार पे दे दिए, आपने किसी को दस हज़ार रुपये उधार पे दे दिए और वो वापस देने का नाम ही नहीं ले रहा, पैसे वापस देने का नाम नहीं ले रहा, इसलिए आपने क्या किया, आप उसका फ़ोन उठा लाए। बदले में आपने किसी को दस हज़ार रुपये उधार दिए, वो आपके पैसे वापस देने का नाम नहीं ले रहा, आप उसका फ़ोन उठा लाए। तो जो ये बंदा है, ये बंदा मान के चलो बी है और ये ए है, तो ये बंदा अब इसके ऊपर wrongful लॉस का मामला दर्ज करवा सकता है, चोरी का मामला दर्ज करवा सकता है, क्योंकि इसने गैर कानूनी तरीके से इसकी चीज़ को चोरी की है, इसकी चीज़ को उठाया है। तो ऐसे केस में पैसे भले इसने दिए हो, लेकिन इसके पैसे पूरे करने का ये तरीका गलत है, इसलिए इसको wrongful लॉस कहा जाएगा, गलत तरीके से नुकसान। पैसे दिए हैं तो बदले में ये जब पैसा देगा तभी देगा, इसका जी करेगा तो देगा, नहीं ना देगा। कोई और एग्जांपल बताता हूँ, कोई भी ले लो, जैसे कि <clears throat> आपके यार दोस्त कोई भी है, आपने उसकी चैन उठा ली, सोने की चैन, गोल्ड की चैन उठा ली, तो ये wrongful लॉस है। जिसने चोरी किया है उसके लिए ये गलत तरीके से नुकसान। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। मैं फिर बता रहा हूँ, गलत तरीके से नुकसान होना प्राकृतिक नुकसान नहीं है। गलत तरीके से, जैसे कोई मेरी बाइक, अ, <clears throat> किसी, वही पैसे वाला एग्जाम्पल आ गया कि किसी ने मेरी बाइक ठोक दी, बदले में मैंने अगर उसकी बाइक ठोक दी तो मेरा कसूर है। मेरी बाइक ठुक गई तो मैं जाके अपना कोर्ट में अपना हिसाब ले सकता हूँ। अगर मैं सोचूं कि बदले में मैं भी उसकी बाइक ठोक दूं तो मेरा कसूर है, वो wrongful लॉस होगा। अगर समझ में आ गया दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।